अमेरिका के मध्य पश्चिम और दक्षिण में रविवार को आए तूफान टोर्नेडोज में दर्जनों घर क्षतिग्रस्त हो गए। वहीं इंडियाना और अरकंसास में कम से कम तीन लोगों की मौत की खबर है। कैसे तूफान मचा रहा है कहर, देखते हैं खास रिपोर्ट अंदर की बात में।
अमेरिका के मध्य पश्चिम और दक्षिण में आए तूफान टोर्नेडोज में दर्जनों घर क्षतिग्रस्त हो गए। वहीं इंडियाना और अरकसास में कम से कम तीन लोगों की मौत की खबर है। फ्लोरिडा के पोर्ट कैनावेरल में खड़ा एक रॉयल कैरेबियन क्रूज जहाज यात्रियों के प्रस्थान के लिए तैयार था, लेकिन यात्रियों के इसमें चढ़ने के तुरंत बाद आई शक्तिशाली आंधी में यह फंस गया। अचानक आए इस तूफान में क्रूज के ऊपरी डेक के सामान को उठते देखा जा सकता है। इस दौरान क्रूज के चालक दल और यात्रियों को खुद को बचाने की कोशिश करते हुए देखा जा सकता है। रिपोर्ट के मुताबिक फ्लोरिडा के पोर्ट कैनावेरल में खड़ा रॉयल कैरेबियन क्रूज यात्रियों को लेकर प्रस्थान करने को पूरी तरह से तैयार था, लेकिन अचानक आए तूफान में यह फंस गया। इस दौरान यात्रियों और चालक दल के सदस्यों को क्रूज पर लाउस कुर्सियों, छतरियों और अन्य ढीली वस्तुओं से बचते हुए देखा गया। गनीमत यह रही कि किसी को गंभीर चोट नहीं आई। इस बीच देखा जाए तो अमेरिका के मिडवेस्ट साउथ में आए तूफान के कारण तीन लोगों की मौत हो गई और दर्जनों घर भी क्षतिग्रस्त हो गए हैं। उधर राष्ट्रीय मौसम सेवा ने कहा कि मध्य इंडियाना और अरकसास में गंभीर तूफान की सूचना मिली। इस तूफान में कई जगहों पर सड़क किनारे बड़े पेड़ गिर गए, जिसकी वजह से रोड बाधित हो गई। कई घरों को भी भारी नुकसान हुआ है। Bureau report.